साथियों, Swami Vivekananda जी युवाओं को एक और बहुत महत्वपूर्ण मंत्र देते थे। वो कहते थे, किसी आपदा या परेशानी से भी ज्यादा महत्वपूर्ण है उस आपदा से ली, ली गई सीख। आपने उसमें से क्या सीखा? हमें आपदाओं में संयम की भी जरूरत होती है, साहस की भी जरूरत होती है। आपदा हमें ये सोचने का भी अवसर देती है कि जो बिगड़ा है हम वही दोबारा बना लें या नए सिरे से एक नए निर्माण की नींव रखें। कई बार हम एक संकट, किसी आपदा के बाद कुछ नया सोचते हैं तो फिर देखते हैं कि उस नई सोच ने कैसे पूरा भविष्य बदल दिया। आपने भी अपने जीवन में महसूस किया होगा। मैं भी, मेरा मन करता है कि आज एक अनुभव मैं आपके सामने जरूर आपके सामने रखूं। 2001 में जब गुजरात के कच्छ में भूकंप आया था तो कुछ ही पल में सब कुछ तबाह हो गया था। पूरा कच्छ एक प्रकार से मौत की चादर ओढ़ करके सोया था। सारी इमारतें जमीन दोस्त हो चुकी थी। जो हालत थी उसे देखकर लोग कहते थे कि अब कच्छ हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद हो गया। इस भूकंप के कुछ महीने बाद मुझे गुजरात का मुख्यमंत्री के रूप में दायित्व निभाने की जिम्मेवारी आ गई। चारों तरफ गूंज यही थी कि अब तो गुजरात गया, अब तो गुजरात बर्बाद हो गया, अब कच्छ बर्बाद, यही सुन रहा था। हमने एक नई अप्रोच के साथ काम किया, एक नई रणनीति के साथ आगे बढ़े। हमने सिर्फ इमारतें ही फिर से नहीं बनाई, बल्कि प्रण लिया कि कच्छ को विकास की नई ऊंचाई पर पहुंचाएंगे। तब वहां न उतनी सड़कें थी, न बिजली व्यवस्था ठीक थी, न ही पानी आसानी से नहीं मिलता था। हमने हर व्यवस्था सुधारी। हम सैकड़ों किलोमीटर लंबी नहरें बनाकर कच्छ तक पानी लेकर गए, पाइपलाइन से पानी ले गए। कच्छ की हालत ऐसी थी कि वहां टूरिज्म के बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था। उल्टा हर साल हजारों लोग कच्छ से पलायन कर जाते थे। अब आज हालत ऐसे हैं कि बरसों पहले कच्छ छोड़कर गए लोग आज वापस लौटने लगे हैं। आज कच्छ में लाखों टूरिस्ट रणोत्सव में आनंद लेने के लिए पहुंचते हैं।
यानी आपदा में हमने आगे बढ़ने का अवसर खोजा। साथियों, उस समय भूकंप के दौरान ही एक और बड़ा काम हुआ था जिसकी उतनी चर्चा नहीं होती है। आजकल कोरोना के समय में आप लोग disaster management एक्ट का जिक्र खूब सुनते होंगे। इस दौरान तमाम सरकारी आदेश इसी एक्ट को आधार बनाकर जारी किए गए। लेकिन इस एक्ट की भी एक कहानी है। कच्छ भूकंप के साथ इसका एक रिश्ता है और मैं ये भी शायद आपको बताऊंगा तो आपको खुशी होगी। साथियों, पहले हमारे देश में disaster management ये कृषि विभाग का हिस्सा रहता था, उसी का काम समझा जाता था, क्योंकि हमारे यहां disaster का मतलब होता था बाढ़ या सूखा। ज्यादा पानी गिर गया तो वो disaster, ज्यादा पानी कम पड़ गया तो वो disaster. बाढ़ वगैरह आती थी तो खेती का मुआवजा वगैरह देना, यही काम प्रमुखतः disaster management का होता था। लेकिन कच्छ भूकंप से सबक लेते हुए गुजरात ने 2003 में Gujarat state disaster management act बनाया। तब देश में पहली बार ऐसा हुआ जब disaster management को कृषि विभाग से लेकर वहां से बाहर निकाल करके गृह विभाग के अंडर में दे दिया गया। बाद में केंद्र सरकार ने 2005 में गुजरात के उसी कानून से सीख लेकर पूरे देश के लिए disaster management एक्ट बनाया। अब इसी एक्ट की मदद से, ताकत से देश ने महामारी के खिलाफ इतनी बड़ी लड़ाई लड़ी है। आज यही एक्ट हमारे लाखों लोगों की जान बचाने में सहायक हुआ, देश को इतने बड़े संकट से उबारने में आधार बना। इतना ही नहीं, जहां कभी disaster management केवल मुआवजे और राहत सामग्री तक सीमित होता था, उसी भारत के disaster management से आज दुनिया सीख रही है।